फ्लाइट में बम की झूठी कॉल करने वाला अरेस्ट ब्रिटिश एयरवेज का ट्रेनी टिकटिंग एजेंट निकला आरोपी। विशेष संवाददाता, नई दिल्ली। दिल्ली से पुणे जाने वाली स्पाइसजेट की फ्लाइट में बम होने की झूठी कॉल करने वाले को पकड़ लिया गया है। वह ब्रिटिश एयरवेज का ट्रेनी टिकटिंग एजेंट निकला, जिसने अपने दो दोस्तों को उनकी गर्लफ्रेंड के साथ और टाइम बिताने के लिए उनकी रिक्वेस्ट पर यह झूठी कॉल की थी। दोनों गर्लफ्रेंड उसी फ्लाइट में सवार थम, जिसमें बम होने की झूठी कॉल की गई थी। एयरपोर्ट पुलिस गिरफ्तार आरोपी के उन दोनों दोस्तों की भी तलाश कर रही है जिन्होंने वीडियो कॉल पर और समय बिताने के लिए आरोपी से ये कॉल कराई थी। डीसीपी रवि कुमार सिंह ने बताया कि गिरफ्तार आरोपी का नाम अभिनव प्रकाश है। 24 साल का अभिनव सेक्टर माइनस बाईस द्वारका का रहने वाला है। ओपन से इंटर करने के बाद इसने 2020 में इन्नू से टूर एंड ट्रेवल्स में डिप्लोमा किया था। पिछले सात महीनों से यह ब्रिटिश एयरवेज के गुरुग्राम स्थित ऑफिस में ट्रेनी टिकटिंग एजेंट के तौर पर काम कर रहा था। इसके फरार दो दोस्तों राकेश उर्फ आरोपी के दोनों दोस्तों की तलाश कर रही पुलिस। डीसीपी रवि कुमार सिंह ने बताया कि गिरफ्तार आरोपी का नाम अभिनव प्रकाश है। उसने अपने दो दोस्तों को उनकी गर्लफ्रेंड के साथ और टाइम बिताने के लिए उनकी रिक्वेस्ट पर यह झूठी कॉल की थी। दोनों लड़कियां उसी फ्लाइट में सवार थीं जिसमें बम होने की झूठी कॉल की गई थी। बंटी और कुणाल सहरावत की तलाश की जा रही है। पूछताछ में आरोपी ने बताया कि हाल ही में इसके दोनों दोस्त मनाली गए थे। वहां इनकी दोस्ती दो लड़कियों से हो गई। वह दोनों लड़कियां अपने ग्रुप के साथ 12 जनवरी को दिल्ली से स्पाइसजेट की फ्लाइट नंबर एस जी आठ नौ तीन आठ से पुणे जा रही थी, जहां से उन्हें इंदौर जाना था। इस दौरान गुरुवार शाम को आरोपी अपने दोनों दोस्तों के साथ द्वारका सेक्टर माइनस सत्रह की मार्केट में बैठे थे, जहां से दोनों दोस्त पुणे जाने वाली फ्लाइट में सवार हो चुकी अपनी गर्लफ्रेंड से वीडियो कॉल कर रहे थे। अभी इन्हें और बात करनी थी। इन्होंने सकते हैं, भले ही वे हवाई जहाज में सवार हो गई हों। दोनों दोस्तों ने आरोपी अभिनव से बात अपनी महिला दोस्तों से कहा कि वह चाहे तो उन्हें अभी कुछ देर और दिल्ली में ही रोक करके स्पाइसजेट की इस फ्लाइट को डिले करने की तरकीब सोची। तीनों ने तय किया कि फ्लाइट में बम होने की झूठी कॉल कर देते हैं, इससे उन्हें और समय मिल जाएगा। स्पाइसजेट के कॉल सेंटर पर यह कॉल अभिनव ने अपने फोन से की। फ्लाइट में एक सौ बयासी यात्री सवार थे। पुलिस और सीआईएसएफ ने फ्लाइट की जांच की, इसमें कुछ नहीं मिला, लेकिन यात्रियों को परेशानी उठानी पड़ी थी।